नमस्कार साथियों, आज इस वीडियो में आपको जापान में होने वाली सेमी पॉली हाउस फार्मिंग की एक नई टेक्निक के बारे में बताऊंगा। इसकी लागत काफ़ी कम होती है और इसे आसानी से आप सेटअप कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको पहले वीडियो में बताया था कि मैं पिछले कई सालों से जापान में ही रहता हूँ और जापान की राजधानी Tokyo के 10 किलोमीटर के रेडियस में होने वाली फार्मिंग और उसकी टेक्निक से रिलेटेड मैं वीडियो बनाता हूँ। तो आज इस वीडियो में जो सामने टेम्प्रोरी बेस्ड पॉली हाउस बनी हुई है, इसमें जनरली यहाँ पे मूली, शकरकंद और कभी-कभी पालक या फिर ब्रोकली, गोभी, प्याज, इस तरीके की ज़्यादातर फसलें इसमें करते हैं। ये काफ़ी यहाँ पे हवा तेज़ चलती है, कभी-कभी तूफान भी आती है, तो उस सिचुएशन में भी ये बिल्कुल फसल को सुरक्षित रखता है। ये देखिए किसान भाई का घर है जिनकी आगे खेती हो रही है। काफ़ी आलीशान तरीके से रहते हैं यहाँ पे किसान लोग। यहाँ पे फार्मिंग जो है वो पूरी तरीके से बिजनेस बन चुकी है और इंडिया में भी अब धीरे धीरे उसकी ओर बढ़ रहा है। तो आइए मैं इसकी जो setup है जो दिखाता हूँ। काफ़ी सिंपल है ये। ये सामने देख रहे हैं, ये तो permanent based poly house structure है, कवर्ड नहीं है अभी इसमें। तो जो टेम्प्रोरी बेस्ड जो है, इसकी जो इक्विपमेंट है, सामग्री है, वो इस तरीके से है कि एक नॉर्मल पाइप को हाफ राउंड हाफ सर्कल में इसको इस शेप में तैयार करते हैं, नीचे चिपटा कर देते हैं। ऑब्वियसली ये बेसिक कंसेप्ट है गाड़ने के लिए। ये नॉर्मल पाइप है, सॉलिड स्ट्रक्चर नहीं है ये। तो 3-3 फीट के अंतराल पे इसको लगाते हैं। देखिए कितनी सारी है इनके पास रखी हुई है। आपको पता होगा यहाँ पे काफ़ी तूफान भी आती है, कभी-कभी तेज़ हवा भी चलते रहती है। तो इस तरीके से प्लास्टिक को उड़ जाने का काफ़ी डर रहता है। तो नॉर्मल जो स्ट्रेट कील आप गाड़ेंगे तो उससे तो आसानी से निकल जाएगा। तो इस तरह का स्पेशल जो घुमावदार कील जो है ज़मीन में वो स्क्रू जैसा डालते हैं ताकि वो आसानी से निकलता नहीं है। ये देखिए इनका वर्मी कंपोस्ट खाद है, केचुआ खाद काफ़ी इस्तेमाल करते हैं ये यहाँ के सब्जी वगैरह उपजाने में काफ़ी अच्छा होता है। एक वीडियो में मैंने बताया भी था, वो एक किसान भाई से मैंने जब बात कर रहा था तो जापानी किसान भाई मुझे ज़मीन से केंचुआ निकाल कर दिखा रहे थे कि मैं इस तरीके से गोबर से बना हुआ खाद, केचुआ खाद मैं ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ।
तो आपने देखा इसकी जो semi poly house farming technique जो है काफ़ी सिंपल है, काफ़ी इजी टू सेटअप है, इतनी ज़्यादा उसमें इन्वेस्टमेंट भी नहीं है। आप लोग भी यहाँ की जिससे रिलेटेड जो आप कुछ टेक्निक जानना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ से जानकारी लेकर के मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। उसके लिए आप कमेंट में आप लिख सकते हैं मुझे। और एक चीज़ और मैं बताऊँगा, यहाँ पे जो पिछली फसल इनकी हुई थी वो मूली की थी, तो जो वेस्टेज है उनकी बची हुई थी, तो इस तरीके से ज़मीन में इसको फैला करके एक ही जगह पे खाद बनने के लिए छोड़ देते हैं। कुछ दिन के बाद इसमें वो खाद तैयार हो जाएगा। तो आगे आने वाली वीडियोज़ में आपको जापान की फार्मिंग टेक्नोलॉजी से रिलेटेड आपको देखने को मिल सकता है। तो अब तक आपने मैं अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया है और फॉलो नहीं किया है तो आप कर दीजिए, आपको बहुत सारी जानकारियाँ यहाँ से मिलती रहेंगी। धन्यवाद।